आप facial कराने जाते हो तो कितना खर्चा होता है? तीन सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये? ब्यूटी पार्लर में तो इतना खर्चा हो ही जाता है, लेकिन आज मैं घर बैठे बैठे सिर्फ तीस रुपये में घर बैठे बैठे facial कैसे करें वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो पूरा video देखना मत भूलना। स्टार्ट करने से पहले आप, आपको बता दूं कि अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरी channel को subscribe करना मत भूलना और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करना, उससे आपको मेरे सारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो आज मैं घर पे ही मैं अपना कॉफ़ी से facial करने वाली हूँ। जी हाँ, कॉफ़ी तो सभी के घरों में होती है और नॉर्मली कॉफ़ी का यूज़ हम अपनी नींद भगाने के लिए करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि कॉफ़ी से हमारी स्किन निखर भी सकती है और खूबसूरत भी हो सकती है। तो आपको मैं आज वो करके ही दिखाने वाली हूँ। तो कॉफ़ी से मैं अपना आज facial करने वाली हूँ। तो सबसे पहला ये थ्री स्टेप में आता है। तो पहला स्टेप है क्लींजिंग। तो पहले हमें अपना फेस क्लीन कर लेना है। क्लींजिंग के लिए सबसे पहले हमें एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर लेना है और उसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे, फिर उसे मिक्स कर लेंगे। क्लींजिंग के लिए आप दूध की जगह पे एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा क्लींजिंग के लिए तैयार हो चुका है। तो हमारा क्लींजिंग के लिए पैक रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। तो इसे अब मैं अभी अपने फेस पे लगाती हूँ। आपको अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में इस तरह से मसाज करना है। कॉफ़ी में कैफीन होता है जो हमारी स्किन पे black black spot, white spot, suntan होता है, उसे बहुत ही अच्छे से रिड्यूस करता है और हमारी स्किन को ब्राइट बनाता है। क्लींजिंग करना, facial में सबसे पहले क्लींजिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी स्किन अच्छे से क्लीन नहीं होती तो रिज़ल्ट भी अच्छा नहीं मिलता है। दो मिनट तक हमें अच्छी तरह से मसाज कर लेना है। दो मिनट का मेरा मसाज हो हो चुका है। अब इसे मैं पानी से वॉश कर लेती हूँ। अब सेकंड स्टेप की बारी आती है। सेकंड स्टेप में स्क्रबिंग आता है। स्क्रबिंग करने से पहले आप चाहो तो पहले स्टीम ले सकते हो, क्योंकि स्टीम लेने से हमारे फेस के जो पोर्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं और स्क्रबिंग करने से सारी गंदगी बाहर निकल जाती है। तो मैं भी थोड़ा सा पाँच मिनट का स्टीम लेके आती हूँ। स्क्रबिंग के लिए हमें सबसे पहले एक चम्मच कॉफ़ी ले लेनी है और एक चम्मच शुगर। और दो चम्मच उसमें हम कोकोनट ऑयल डालेंगे। अब उसे उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम स्क्रब करेंगे। स्क्रब स्क्रब के लिए भी हमें सर्कुलर मोशन में ही हमारे फेस पे मसाज करना है। इस तरह से हमें स्किन पे मसाज करना है। शुगर की वजह से हमारे स्किन पे जो डेड स्किन होती है वो अच्छे से रिमूव हो जाती है। इस तरह से आपको पाँच मिनट तक अपनी स्किन पे मसाज करना है फेस पे और फिर ठंडे पानी से धो देना है। तो अब है लास्ट स्टेप की बारी, फेस मास्क। फेस मास्क के लिए सबसे पहले हमें दो चम्मच कॉफ़ी ले लेनी है, एक चम्मच बेसन ले लेना है। आप उसकी जगह पे मुल्तानी मिट्टी का भी यूज़ कर सकते हो। एक चम्मच दही ले लेना है, एक चम्मच हनी, मध जो कहते हैं हनी, वो ले लेना है। और एक चम्मच नींबू का रस। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको नींबू का रस यूज़ नहीं करना है, अदरवाइज़ आप यूज़ कर सकते हो। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
आप देख सकते हो ये अच्छी तरह से हमारा फेस मास्क मिक्स हो चुका है। तो अब है लास्ट स्टेप की बारी, फेस मास्क। तो ये मेरा फेस मास्क रेडी हो चुका है, तो मैं लगाती हूँ। ये फेस मास्क हमारी स्किन को ग्लोइंग और फेयर करने में मदद करता है और इसमें जो कॉफ़ी है वो एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। कॉफ़ी में जो एंटीऑक्सीडेंट होता है वो हमारी स्किन, जो डैमेज स्किन होती है उसे रिपेयर करके हेल्दी और ग्लोइंग बनाने में मदद करता है। और ये मास्क लगाने से हमारी स्किन टाइट भी हो जाती है और जो आपको रिंकल्स का प्रॉब्लम होता है वो भी नहीं रहता। मैंने अपने पूरे फेस पे मास्क लगा लिया है। अब मैं उसे 20 मिनट तक रखने वाली हूँ। और इसमें जो मैंने बेसन डाला था वो बेसन हमारी स्किन पे जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसे वो बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व कर लेता है। दही मैंने जो डाला था वो हमारी स्किन को लाइटनिंग करता है और जो हनी और जो लेमन का जूस डाला था वो तो हमारे स्किन पे ब्लीच का बहुत ही अच्छे से काम करता है, नेचुरल ब्लीच का, जो हमारी स्किन को ग्लोइंग और ब्राइटनिंग बनाने में मदद करता है। तो मैंने अपना फेस वॉश कर लिया है और मेरी स्किन बहुत ही स्मूथ हो चुकी है और आपको रिज़ल्ट देख ही रहा होगा। ये facial पहली बार लगाने से ही आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है और, और भी अच्छा रिज़ल्ट अगर आपको चाहिए तो आपको महीने में दो बार ये facial ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज के ये मेरे वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना और ये facial आप घर पे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को subscribe करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।